नमस्कार के एन सी किसान नॉलेज सेंटर YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम किसानों को एक बड़ी ही महत्वपूर्ण जानकारी देंगे कि टमाटर की जैविक खेती कैसे करें, उसके लिए उपयुक्त किस्में कौन-कौन सी होनी चाहिए, आप अपनी फसल की देखरेख देखरेख या देखभाल कैसे करें और आपको उससे कितनी पैदावार प्राप्त हो सकती है, इन सब के बारे में जानेंगे और सीखेंगे। लेकिन इन सबसे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उसको सब्सक्राइब करें। इस चैनल के माध्यम से आपको कृषि से जुड़ी हुई वीडियो को अपडेट करते रहेंगे, जिससे आपको कृषि संबंधित समस्या को हल कर सकते हैं और कृषि से जुड़ी हुई नई नई तकनीकों की जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं टमाटर की जैविक खेती उत्तम तरीके से कैसे करें। किसान भाइयों, टमाटर की खेती एक महत्वपूर्ण सब्जी का स्रोत है। टमाटर की साल भर बनी रहती है। सब्जियों के अलावा इस इसको सलाद, चटनी, सॉस आदि के रूप में काम में लिया जाता है। तो दोस्तों, ये तो बात हो गई मार्केट वैल्यू की। अब बात करते हैं कि टमाटर के लिए जलवायु कैसी होनी चाहिए। टमाटर एक उष्णकटिबंधीय जलवायु की फसल है। वैसे टमाटर को गर्मी तथा सर्दी दोनों मौसम में उगाया जा सकता है। पौधों की अधिकतम वृद्धि के लिए तापमान 35 से 40 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। टमाटर के पौधों में सूखा अधिक सहन करने की क्षमता होती है, लेकिन अधिक बाष्पोत्सर्जन के लिए कारण बहुत गर्म और शुष्क मौसम में टमाटर के कच्चे फल गिरने लगते हैं। तापमान की तीव्रता का टमाटर के फलों पर रंग का और खट्टेपन का काफ़ी प्रभाव पड़ता है। यही कारण है कि सर्दियों में फल मीठे और गहरे लाल रंग के होते हैं, जबकि गर्मियों में कुछ कम लाल और खट्टे ज़्यादा होते हैं। टमाटर के पौधों सर्दियों के टाइम में शीघ्र नष्ट हो जाते हैं। और बता देता हूँ कि अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में टमाटर की खेती बिल्कुल नहीं हो सकती है। इसके बाद बात करते हैं किसान भाइयों की भूमि का चयन कैसे करें। खेत की पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से करें। इसके बाद उसे चार जुताई देसी हल से या कल्टीवेटर के हल से करें। प्रत्येक जुताई के बाद पाटा अवश्य लगवावें ताकि भूमि भुरभुरी और समतल हो सके। टमाटर की खेती छः से सात पीएच मान वाली ज़मीन में होती है। आगे बात करते हैं किस्मों का चयन कैसे करें। टमाटर की जैविक खेती हेतु किसानों को चाहिए कि वे अपने क्षेत्र में जाने वाली प्रचलित किस्म का चयन करें और जहाँ तक संभव है जैविक प्रमाणित बीज ही उपयोग में लाए। चलिए कुछ संकर और उन्नत किस्मों के बीजों के बारे में आपको बताते हैं। सर्दियों के मौसम में बोए जाना भी, बोए जाना वाला बीज पूसा सदाबहार, पूसा रोहिणी, पूसा 120, पूसा गौरव, पीएच मान एट व पीएच फोर आदि बीज आप लगा सकते हैं। गर्मी के मौसम में लगाया जाना वाला बीज पूसा सदाबहार, पूसा शीतल, पूसा 120, पूसा उपहार और पूसा हाइब्रिड वन आदि। अब बात करते हैं बुवाई का समय कब से कब होता है। टमाटर के बीज को सीधा खेत में न बोकर पहले नर्सरी तैयार कर करें। जब पौध चार से पाँच सप्ताह की हो जाती है, यानी 10 से 15 सेंटीमीटर लंबी हो जाती है, तब हमें खेत में ट्रांसप्लांटिंग करना चाहिए। खरीफ की फसल हेतु टमाटर का बीज जून माह में ऊँची उठी हुई क्यारियों में बोना चाहिए। गर्मियों की फसल हेतु दिसंबर से जनवरी माह में बीज की क्यारियों में बोया जा सकता है। सर्दियों की फसल हेतु सितंबर माह में नर्सरी को तैयार कर सकते हैं। करते हैं बीज उपचार की। टमाटर की जैविक खेती के लिए बीज को बोने से पहले ज़ीरो बजट में गौमूत्र या नीम के तेल से हम उपचार कर सकते हैं। इसके अलावा बुवाई के आधे घंटे पहले बीज को जी डर्मा प्लस या जी स्यूडो प्लस से उपचारित कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो चैनल को लाइक व सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। के दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।